कभी-कभी ऐसा होता है कि घर में कोई हरी सब्ज़ी नहीं होती और हमारे यहाँ गेस्ट आ जाते हैं। ऐसे में उन्हें कुछ स्पेशल बना के खिलाने की इच्छा होती है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि घर में हरी सब्जियाँ तो बहुत होती हैं, लेकिन वही सब्जियाँ खा खा के मन ऊब जाता है और मन करता है कुछ अलग सा, कुछ टेस्टी सा, कुछ होटल स्टाइल, restaurant style का खाया जाए। ऐसे में सोयाबीन बड़ी की ये वाली सब्ज़ी बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। ये सब्ज़ी सिर्फ अच्छी ही नहीं बनती बल्कि इतनी स्पेशल बनती है कि आपको फाइव स्टार होटल वाला और restaurant वाली सब्ज़ी की याद आ जाएगी। और इसकी ग्रेवी बहुत ही शानदार बनती है सिर्फ आपके किचन में अवेलेबल इंग्रेडिएंट से। हेलो माई करछी से कलम तक फैमिली, मैं हूँ Rachna और आज की recipe स्पेशली आप सबके लिए है। न्यूट्रीला बड़ी या soyabean badi ki sabji बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही यूनिक तरीके से और अवेलेबल इंग्रेडिएंट से बनाने वाले हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम लेंगे न्यूट्रीला बड़ियाँ। मैंने यहाँ पे छः लोगों के अकॉर्डिंग न्यूट्रीला बड़ियाँ ली हैं, आप उसी हिसाब से ले लीजिएगा। मैंने बड़े वाले कटोरे से हाफ कटोरा जो है वो बड़ियाँ ली हैं। इसके बाद कढ़ाई चढ़ाई, कढ़ाई में डाला है दो गिलास पानी। पानी उतना ही डालना है जिसमें में न्यूट्रीला बड़ियाँ जिसको सोख ले, पानी बचे नहीं, क्योंकि अगर आप पानी फेंक देंगे तो उसके जो प्रोटीन है, जो भी न्यूट्रिशंस है वो बह जाएंगे। इसमें थोड़ा सा नमक डालना है, एक टुकड़ा दालचीनी का, दो बड़ी इलायची, साथ ही साथ दो छोटी इलायची। ये कुछ खड़े मसाले हैं जो कि न्यूट्रीला बड़ी को फ्लेवर देती है, और चार पांच लौंग डालना है। जब पानी थोड़ा सा गुनगुना हो जाए तो उसमें हल्का सा हल्दी पाउडर डाल दीजिए और इसको मिक्स कर लीजिए। अब इन सबको डाल करके न्यूट्रीला बड़ी उबालने से क्या होता है, तो दालचीनी, लौंग, इलायची, नमक, हल्दी का फ्लेवर न्यूट्रीला बड़ियों के अंदर आ जाता है। नॉर्मली जब हम न्यूट्रीला बड़ी की सब्ज़ी बनाते हैं ना, तो मसाले अलग होते हैं, न्यूट्रीला बड़ी के अंदर कोई फ्लेवर नहीं होता, जबकि इसका सेल्फ फ्लेवर होना बहुत ज़रूरी है कोई भी सब्ज़ी हम बना रहे हैं तो। तो इसलिए मैंने इसको ये सारी चीज़ें डाल करके इसको मीडियम फ्लेम पे उबलने के लिए छोड़ दिया। खूब अच्छे से उबलना है ताकि अंदर तक एकदम ये सॉफ्ट हो जाए और इस पानी को सोख लेना है, मतलब जब तक ये पानी सूख ना जाए तब तक इसको उबालना है। तो ये प्रोसेस होने में लगता है आठ से दस मिनट लगता है मीडियम फ्लेम पे। आठ से दस मिनट के बाद ये देखिए बड़ियों के पानी सूख गए हैं। आप चाहें तो खड़े मसाले मसाले निकाल के हटा सकते हैं क्योंकि फ्लेवर इसके अंदर ऐड हो गया है। अब मसाले तैयार करते हैं। मसालों में सबसे पहले है ये है शाह ज़ीरा, जो कि ऑप्शनल, अगर आपके पास हो तो ही इस्तेमाल करें। छोटे चम्मच से आधा चम्मच शाह जीरा है। और इसके अलावा है दालचीनी, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, चार पाँच लौंग, पाँच सात काली मिर्च और साथ ही साथ इसमें है जीरा और सौंफ। तो जीरा है दो चम्मच, सौंफ और शाह जीरा है छोटे चम्मच से आधा चम्मच, एक खड़ी लाल मिर्च। इसके अलावा एक पूरा लहसुन, अदरक, एक टमाटर और तीन चार प्याज। अब आप नज़दीक से भी देख सकते हैं सारे मसाले।
कुछ खड़े मसाले अगर थोड़े बहुत इधर उधर भी होंगे तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बेसिक मेन जो प्रोसेस होता है वो आपको फॉलो करना। तो जो भी गरम मसाला आप इस्तेमाल करते हो वो मसाले इसमें इस्तेमाल करिए। अब एक पैन चढ़ाइए और पैन में डालिए रिफाइंड ऑयल। और रिफाइंड ऑयल में जो प्याज हमने लिए थे ना, पाँच प्याज, एक पूरा लहसुन और एक टुकड़ा अदरक का, उसको काट करके डालना है। तो मैंने लहसुन को धुल करके ऊपर का लेयर हटा दिया, अदरक के टुकड़े बड़े बड़े और प्याज के टुकड़े बड़े बड़े काट करके इसको मीडियम फ्लेम पर भुनने के लिए छोड़ दिया है। अगर आपको समय बचाना हो तो आप दोनों फ्लेम का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तरफ आप न्यूट्रीला बढ़िया पानी डाल करके उबलने के लिए छोड़ दीजिए, एक तरफ ये प्याज वाला प्रोसेस कर लीजिए, तो इससे आपका समय बच जाता है। इसके बाद अब हम क्या करने वाले हैं, तो अब मिक्सी के जार में मसालों को पीस लेते हैं। तो सारे जो खड़े मसाले लिए थे, अगर आपके पास पिसा हुआ गरम मसाला है तो आप डेढ़ चम्मच पिसा हुआ गरम मसाले का इस्तेमाल कर लें, खड़े मसाले आप छोड़ सकते हैं। मैंने क्या किया है, खड़े मसाले भी लिए और थोड़ा सा पिसा हुआ गरम मसाला भी मिला दिया है। और इसमें लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और पोस्ता के दाने। अगर आपके पास पोस्ता के दाने नहीं हैं तो आप उसमें काजू मिक्स कर लीजिए। एक्चुअली काजू है या पोस्ता के दाने हैं या बादाम है या नारियल का बुरादा है, ये सारी चीज़ें हैं ना वो ग्रेवी को गाढ़ा करती हैं और क्रीमी टेक्सचर देती हैं, बस उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। फिर मसाले पीस लिए और तब तक प्याज, लहसुन, अदरक भी भुन गया। तो मिक्सी के जार में प्याज, लहसुन, अदरक को शिफ्ट कर दिया रिफाइंड ऑयल के साथ। जो रिफाइंड ऑयल उसमें मिलाया था ना उसको फेंकेंगे नहीं, वो इसके साथ ही पीस लेंगे क्योंकि उसी रिफाइंड ऑयल में सारे फ्लेवर्स हैं प्याज, लहसुन, अदरक के। और फिर इसमें मिलाएंगे जो एक टमाटर हमने लिया, एकदम लाल टमाटर, खट्टा टमाटर नहीं लेना है, बिल्कुल लाल पका हुआ टमाटर लेना है, वो टमाटर मिक्स करेंगे। और अब हमारा मेन इंग्रेडिएंट जो है ना, सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो बोले, जो Restaurant Style या फाइव स्टार होटल की ग्रेवी में कंपलसरी होता है, वो है दही। अब जिन लोगों को दही नहीं पसंद है या दही नहीं खाते हैं वो यहाँ पर नारियल का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नारियल का बुरादा इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ग्रेवी जो होती है ना वो बहुत थिक बनती है, क्रीमी बनती है। तो दही मैंने डाल दिया और इसका बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर लिया। वैसे कोशिश करिए कि दही डाल के इस सब्ज़ी को बनाइए तो बहुत अच्छी बनती है। अब एक कढ़ाई में घी डालिए या मक्खन डाल दीजिए एक चम्मच, और उसके बाद उसमें तेज पत्ते डाल दीजिए। और फिर जो हमने अच्छा सा पेस्ट तैयार किया था प्याज, लहसुन, अदरक, टमाटर, दही वाला, वो इसमें डाल दीजिए। अब इसमें सबसे प्लस पॉइंट क्या होता है ना कि आपको मसाले बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपने प्याज, लहसुन, अदरक पहले ही भून लिया है और गरम मसाला को बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। फिर इसमें नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग मिलाइए, क्योंकि बड़ियों में आपने ऑलरेडी थोड़ा सा नमक मिला दिया है, तो नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग मिलाना है। और ये वाली सब्ज़ी की ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतली नहीं बनती है, नॉर्मल सी बनती है, बहुत गाढ़ी भी नहीं, उसी अकॉर्डिंग आप इसमें नमक मिलाइएगा। और फिर पिसे हुए मसाले डाल दीजिए।
और अब इसको मिक्स करके चार से पाँच मिनट के लिए भून लीजिए। तो अब मैं इसको मिक्स करके चार से पाँच मिनट के लिए भून लेती हूँ। और अभी तक अगर आप ये recipe देख रहे हैं, इसका मतलब कि आपको ये recipe अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ नीचे लाइक करिए, कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये recipe कैसी लग रही है। और मेरे चैनल के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए अगर इसमें मेरी फैमिली का परमानेंट मेंबर अभी तक नहीं बने हैं तो। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपको सारी वीडियो की नोटिफिकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। और अगर आप अलग अलग recipe बनाने और खाने के शौकीन हैं तो प्लीज़ चैनल के प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करिएगा। इतनी मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रही हूँ, आप किसी भी एज ग्रुप के होंगे ना, आपको वहाँ पे अपने लिए यूज़फुल वीडियोस ज़रूर मिल जाएगी। खैर, ऊपर से मैंने डाल दिया कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि जब हम गेस्ट के लिए कुछ बनाते हैं तो वो थोड़ा कलरफुल, उसका प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए, वो खूबसूरत दिखना चाहिए। और कलर तभी आता है जब हम उसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालते हैं। तो अब मसाले जो हैं वो पाँच मिनट में भुन गए हैं। अब मैं इसमें मिला दूंगी सोयाबीन की बड़ियाँ। यहाँ पे अगर आपके पास समय कम है तो मैं एक और ट्रिक बताऊंगी कि आप कम समय में कैसे इस सब्ज़ी को बना सकते हैं। अगर अचानक से गेस्ट आ जाएं और आपको ये सारा प्रोसेस लग रहा हो कि लंबा है तो आप क्या कर सकते हैं। तो अगर हम इसको कढ़ाई में बनाएंगे ना तो अभी इसमें हाफ एन आवर और लगेगा एकदम प्रॉपर पकने में, धीमी धीमी आंच पे जब ये पकता है। और अगर मेरे पास समय कम है तो मैं इसको क्या कर देती हूँ, कुकर में शिफ्ट कर देती हूँ और कुकर में आधा गिलास पानी डाल करके मीडियम फ्लेम पर दो सीटी लगा देती हूँ। बस उसके बाद ये फटाक से तैयार हो जाता है। और गर्मा गर्म रोटी, नान, पूड़ी, तंदूरी रोटी सबके साथ सर्व करो, सबका ये बेस्ट कॉम्बिनेशन होता है। तो अब सब्जी बन गई है, प्रेशर निकल गया, धनिया पत्ती काट ली है और गर्मा गर्म सब्जी रोटी के साथ, या आज मैंने सोचा नान बना के उसके साथ सर्व करती हूँ। तो आपको ये recipe कैसी लगी ज़रूर बताइएगा नीचे कमेंट करके, और चैनल के प्लेलिस्ट पे जाते जाते एक बार ज़रूर विजिट करिएगा और आपको उस प्लेलिस्ट में सबसे अच्छी प्लेलिस्ट कौन सी लगी ये बताइएगा, और आप कहाँ से मेरी वीडियो को देख रहे हैं ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो अगली recipe के साथ जल्दी हाजिर होंगी, तब तक के लिए आप इस recipe को ट्राई करिए और घर वाले भी बहुत खुशी से खाएंगे और आपको बनाने।